इस्टार्ट मैं इन दिनों गुजरात के दो हजार दो के दंगों पर एक नई किताब पढ़ रहा हूं जिसका शीरशक है अंडर कवर माई जर्नी इंटू दा डार्कनेस अब हिंदुत्व इसे आशीश खेतान ने लिखा है जिन्होंने दंगों के बाद शांदार रिपोर्टिंग की थी खास तोर से उन हमलावरों के बारे में जो सजा से बच गए दो दशकों पहले हुए इस खूनी नरसंगहार को समझने के लिए अंडर कवर एक महतपूर सुरोत है हालाकि यह वर्तमान के बारे में भी बात करती है क्योंकि तब जो उस राज में शासन कर रहे थे वही आज केंदर में हैं मोदी के गुजरात में खेतान लिखते हैं कि यदि किसी नौकर शाह या पुलिस अधिकारी को आगे बढ़ना होता था तो उसे पूरी तरह से व्यवस्था के छलकपट का हिस्सा बनना पड़ता था प्रधान मंतरी के रूप में नरेंदर मोदी और ग्री मंतरी के रूप में अमित्षा के आने के बाद केंदर सरकार के लिए भी यह बात सच है 2014 से पहले भारत सरकार द्वारा जारी किये जाने वाले आधिकारिक आर्थिक आपड़ों की उनकी विश्वस्नियता के कारण दुनिया भर में तारीफ होती थी अब अधियता उन पर विश्वास नहीं करते प्रतेक छित में चाहेवा अर्थिवस्था हो या स्वास्त या सिच्छा या चुनावी फंडिंग सत्य पारदर्शिता के बजाए चाला की और उपेच्छा सरकार के व्यवहार की विशेस्ता है देश भर में गुजरात माडल अपनाने का नतीजा या हुआ है कि बस और सहासहमती के लिए जंगा सिकूर्ती जा रही है खेतान लिखते हैं गुजरात में बारा साल से अधिक समय तक जिन टूल्स का इस्तेमाल किया गया उनका इस्तेमाल अब राश्ट्री अस्तर पर आसहमती को दबाने और अतंकित करने के लिए किया जा रहा है मोदी के आलोचुकों और राश्ट विरोधी और राश्ट के लिए खत्रा बता कर अक्सर जेल में डाल दिया जाता है शांतिपूर विरोध को दबाने के लिए मोदी शाह की सक्ता ने मनमाने ढंग से राजशक्ती का बेताहाशा इस्तेमाल किया है पिछले साल दिल्ली पुलिस ने फरवरी के दंगों की आल लेकर छात्र नेता और महिला कारकरताओं के खिलाप कठोर कारवाई की जिनका इन दंगों से कोई लेना देना नहीं था वहीं दूसरी और उसने उन शिर्ष भाजबा नेताओं के खिलाप एफाईयार दर्ज करने से इनकार कर दिया जो खुले आम हिंसा के लिए उकसा रहे थे दंगों के मामले में पुलिस के पचपाती रवये के बारे में जूलियो रिबोरे ने लिखा दिल्ली पुलिस के खांटी अन्याये वाले रवये ने इस बुढ़े पुलिस वाले की अंतरात्मा को छकजोर दिया राज़ पुलिस की दुर्भावनापोर्ड मंशा पुलिस की कारवाई में दिखती है जिसने सप्ताहांत में किरपतारियां की जब अदालतें बंद होती है और वकील उपलब्द नहीं होते यह UPA गैरकानूनी गतिविदी निरोधक अधिनियम के नियमित इस्तेमाल से भी प्रकट होती है यह आसाधारण तरीके से कठोर कानून है जिसके प्रावधान जैसा की एक कानून विशलेशक ने लिखा आप्राधिक रूप से अत्यधिक व्यापक रूप से अस्पष्ट और मौलिक अधिकारों का राज प्रायोजित उलंगन का मनमाना कानून है यह आपने हाद आप झापक रूप से अस्पष्ट प्रावधा लाद प्रावधान जैसा के लिए लाद़ प्रावधान जैसा कानून है